हलो फ्रेंट्स वेलकम टू आज चैनल इंफोर्मेशन पाई बीशेक और मैं हूँ आपका इंफोर्मेशन एक्सपर्ट तो आपके लिए गुड नियूज इंतजार की खड़िया होई समाप्त और हमारे सामने इस वक्त आ चुका है उत्रपरदेश लोग से आयो की तरफ से जो इंफोर्मेशन थी जो उसका नोटिफिकेशन था ओफिशिल वो इस वक्त पब्लेश हो चुका है आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पारे होंगे स्टाफ नुरस पोर्ट एंड महला परिक्षा 2023 ऑनलाइन आविदन प्रारम होने की तिती 2823 ऑनलाइन आविदन आपको दिख रहा होगा इसमें सबसे पहले आपको OTA registration करना होगा यानि one time registration आपको इसमें करना होगा ये mandatory है आपको ये करना है उसके बाद ही आप आगे का process complete कर पाएंगे और ये 72 hours तक आपको ये valid रहेगा तो आपको 75 गंटे पहले आपको ये करना होगा यानि आप कर सकते हैं इसको अभी और उसके बाहत यानि 72 hours के अंदर अंदर आपको अपना जो form है वो fill करना होगा और आपको ये form ये OTR आपको करने के लिए जाना होगा ट्रक्षा.ni.com पर आप जाकर अपना रइच्टरेशन कर सकते हैं रइच्टरेशन प्राप्त करने के बाद आप I.O. की वेबसाइट पर जाकर जो है ट्रक्षा.ni.com पर जाकर आप आविदन कर सकते हैं आपको हम बताएंगे आप डिरेक्ट पी जो ना UPSC की वेब साइट से भी आप डिरेक्ट OTR की वेब पर जाकर आप तो रेजिस्टेशन कर सकते हैं लेकिन आप इसके लिए आप हमारे साथ हां तक बने रहेगा उसके बाद हम देखते हैं आगे की इसमें क्या information आपके लिए दे रखी है अगर इसमें आप किसी भी तरह की incomplete information देते हैं अगर आप किसी भी तरह की कोई बी information अपने regarding जो की गलत है जो की I.O. को पता होनी चाहिए और आप उसको नहीं देते हैं इसकी सूचना नहीं देते हैं और आप कोई भी information गलत ये फिल करते हैं तो आपका जो registration है वो किसी भी stage पर cancel करा जा सकता है तो आप इस चीज का ध्यान रखें और आप जो भी form ये fill करते हैं आप इसको soft copy और hard copy में अपने पास सुरक्षित जरूर रखें ये future reference के लिए है जैसे कि आप तुरुटी सुधार रित्याद यानि आप जो correction form होगा वो और जो आप payment करेंगे fee का वो तो ये सारी चीज़ें आपको जो ना अपने पास save रखनी होगी hard copy और safe copy के soft copy के रूप में तो ये आपके पास होगा और जो OTR होगा वो आपके पंजीगर जो mobile number होगा उस पर और email ID पर इस पर इस सूचना आपको देते रहेंगे तो आप ये भी अच्छे से और correctly fill क करिएगा जो कि आप active हो आपके पास and आप इनकी website पर जाकर OTR जो carry it है वो जाकर directly online application पर जाकर आपना जो form है वो fill कर सकते हैं और अगर आपने OTR registered नहीं किया है अभी तक तो आपको पहले book करना होगा उसके बाद ही आप आगे का process कर सकते हैं आपका जो form है वो तीन भागों and apply जो third होगा तो आप यह सब अपने आप अच्छे से check out कर लीजेगा आपको first OTR जो मैं आपको बता चुका हूँ आपको कैसे कैसे करना है और आपको मैं practical भी आपको दिखाऊंगा कि आप किस तरह OTR registration registered कर सकते हैं तो आप मेरे साथ अंतर तक इस video में बने रहेगा दुद् तो इसमें देख लीजेगा हम सीधे चलते हैं और इस पर हम एक पार देख लेते हैं payment का payment आप net banking और card payment other payment modes के according आप payment कर सकते हैं आप किसी इन किसी भी माद्यम से किसी भी माद्यम से आप जो ना अपना जो application का fee है वो आप submit कर सकते हैं फूर्थ चरन में आप dashboard पर जाके आप जो भी modify submit अगर आपको submit करना है आप submit कर सकते हैं अगर आपको अपना form modify करना है तो आप modify भी कर सकते हैं तो और उसके बाद हम देख लेते हैं आविदन शुल्क तो इसमें इसमें दो आपके test होने वाले हैं जो कि एक main होगा और एक primary test होगा तो आप प्रारंबिक परिक्ष ही है वो है 100 रुपए आपकी परिक्षा जोलक रहेगा, online प्रक्रिया का शोलक 25 रुपए तो total आपको 125 रुपए इसमें पम करना होगा, SC and ST के डिगरी के लिए इसमें परिक्षा शुल्क 40 रुपए और ऑनलाइन इसमें 25 रुपए इसका ऑनलाइन परिक्षा शुल्क है तो टोटल आपको 60 रुपए देने होंगे and PUDC candidates के लिए इसमें किसी भी तरह का परिक्षा शुल्क नहीं दिया हुआ है तो आपको ऑनलाइन परिक्षा शुल्क देना होगा जो की 25 रुपए रहेगा बूतपूर सैनिक यानि एक्स सर्विसमें candidates के लिए इसमें परिक्षा शुल्क 40 प्लस ऑनलाइन जो शुल्क है 25 रुपए वो आपको परिक्षा शुल्क है इसका टोटल जो होता है वो होता है 65 रुपीज तो आपको 65 रुपए इसमें देने होंगे और इसको हम अब चलते हैं इसमें male and female दोनों ही candidates इसमें fill कर सकते हैं इसमें जो पुरश पत के लिए जो कुल रिखतियां है वो रहेंगी 171 और जो महिला पत की रिखतियां हैं कुल रिखतियां वो रहेंगी 2079 तो यह आपको यानि 2069 पोस्टें इसमें महिला उमिद्वारों के लिए है staff nurse and male staff nurse के लिए इसमें 171 पोस्टें रहने वाली हैं आपका बेतनमान जो रहेगा इस विकिंसी में वो रहेगा 900 से लेकर 3400 ग्रेट पे 4600 आपका रहेगा तो आपका level 7P matrix रुपे आपकी जो salary रहेगी वो 44900 से लेकर 1,42,400 रुपे तक आपकी salary इसमें रहने वाली है तो आपको salary तो इसमें काफी अच्छी मिलेगी और आरक्षन जो मिलेगा वो UP के जो candidates हैं जो UP का जिनके पास domicile है केवल उनी को आरक्षन इसमें दिया जाएगा इसमें clearly mention हो रखा है आप इसको check out कर सकते हैं and essential qualification और एक बार हम लोग देख लेते हैं staff nurse पुरुष के लिए इसमें आप GNM, BSC and post BSC nursing candidate आप इसमें apply कर सकते हैं आपके पास Indian nursing council और UP state nursing council का registration होना इसमें must है and same staff nurse के लिए भी इसमें Indian nursing council और UP state nursing council के साथ आपका होना must है इसमें भी GNM, BSC and post BSC nursing candidate आप इसमें apply कर सकते हैं आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जहां पर note लिखा हुआ है मायदमेक सिक्षा परिशत उतरपरदेश की पत्र संख्या परिशत 9 बटा 743 देनांग 25 दर दोजा 16 द्वारा निमकादित निमनांग केत परिक्षा संस्था द्वारा संचालित परिक्षा को हाई स्कूल परिक्षा के समक्स्टोई कार किये गए हैं किया गया है अगर आपने ये आपके जो देख रहे हैं इस वक्त ये सारे boards हैं अगर आपने इस में से किसी भी board से आपने अगर अपना highly school complete कर रहा है याणी 10th आपने अगर clear कर रहा है तो आप इस work incy की लिए इलिजिबल नहीं होंगे clearly सुन लीचेगा आप इलिजिबल नहीं होंगे अगर इनमेंसे किसी भी बोर्ट से आप ने अगर आपने किसी बोर्ट से अगर high school किया हुआ है तो ये सारे बोर्ट की जो है इसमें पूरी आपको information दे रखी है ये पूरी सोचना है आप इसको पर सकते हैं और देख सकते हैं ऐसे ही इसमें intermediate के लिए भी दे रखी है intermediate के लिए ये है आप देख सकते हैं कक्षा 12 जापने का हुआ है ये सारे बोर्ट के नामें अगर आपने यहां से इंटर करा है आपने 10 प्लस 2 अगर इन में से किसी बोर्ट से अगर आपने clear करा है तो आप इस परिश के लिए जॉब के लिए eligible नहीं होंगे तो आप इसको एक बार check out कर लीजेगा कि आप कहीं आपका जो बोर्ड है वो इसके समक्ष तो नहीं आता है इसके अंतरगत नहीं आता है अगर आता है तो आप eligible नहीं है और ये जो भरती है वो सीधी भरती है तो पुरिश और महिला के लिए तो आप इसको अच्छे से check out कर लीजेगा और सबसे बड़ी बात इसमें जो ना आपका experience के according आपको इसमें numbers भी मिलेंगे वो आपको हम बताएंगे इस देखिए इसपे लिखा हुआ है एक समविदा के आधार पर सेवा के प्रत्थम पूर्ष के लिए तीन अंक और दो समविदा के आधार पर सेवा के अगले एवं प्रतेक पूर्ष के लिए आपको तीन अंक प्रती वर्ष के लिए दिये जाएंगे तो आपको हर आपको अभी तक कितना भी experience होगा अगर आप समविदा पर अगर आप जॉब कर रहे हैं स्टाफ नर्स के पद पर यूपी में तो आपको इसमें जो है आपको प्रती वर्ष का तीन अंक दिया जाएगा टोटल माप्स इसमें पंदरा इसमें रहने वाले हैं आपको मैक्सिमम जो अंक मिलेंगे वो पंदरा रहेंगे तो आपके लिए ये benefit है जो समविदा में जो जॉब कर रहे हैं अब भ्यारतियों के लिए इसमें good news है चलिए अब हम आगे की information एक बार और चेक कर लेते हैं इसमें आपको हम अंतिन जो आप जब अपना submit कर देंगे तो आप उसका मैं पहले ही बता रहा हूँ आप एक बार उसको जब submit करने से पहले आप उसका print ज़रूर ले ले age limit देख लेते हैं हम लोग minimum age इसमें 21 years and maximum age इसमें 40 years दे रखी है और जो अनुसोचत जाती और जो भी reserve candy rate है यूपी के उन्हीं को केवल इसमें छूट मिलने वाली है तो ये आप देख लीजेगा और इसके बाद जो means की लेखित परिक्षा होगी उसके लिए आपको पुना यानि आपको दुबारा फॉर्म फिल करना होगा और इसमें सारी जो आप भी आप जो फॉर्म है वो फिल करेंगे और उसके बाद जो application fees है वो भी आपको दोबारा देनी होगी तो वो जो रहेगी वो हम देख लेते हैं उत्तर परदेश के बाहर के आप भीहारतियों के लिए परिक्षा शुल्क 200 रुपे अन्य ओनलाइन प्रक्रिया शुल्क इसमें 25 रुपे रहने वानी है योग 225 रुपे अनसोचत जाती और उत्तर परदेश के अनसोचत जन जाती के अब भीहारतियों है तूँ इसमें 80 रुपे और 25 रुपे मिलाकर इसमें 105 रुपे application fees रहती है और इसमें दिव्यांग अभ्यारतियों के लिए इसमें किसी भी तरह का कोई भी शुल्क दे नहीं है परंतु ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क आपको इसमें देना होगा अब यह सारी PDF आपको मिल जाएगी हमारे टेलिग्राम चैनल पर जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट करा दूंगा आप वहां से जाके जॉइन कर सकते हैं और इस फॉर्म को और इस पूरी PDF को आप डाउनलोड कर सकते हैं आपको कैसे स्लेवर्स और कवर कर लेते हमें एक बार आपका इसमें टोटल 170 प्रशन आने वाले हैं यानि 170 आपकी Qs में रहेंगी जिसमें आपको 2 गंटे का टाइम मिलेगा टो आर्स इसमें आपको कंप्लीट करने के लिए मिलेंगे फर्स जो इसमें 30 Qs जो इसमें रहने वाले हैं वो रहेंगे समाने ग्यान के समाने हिंदी के इसमें 20 प्रशन एन मुख है विशे नर्सिंग यानी नर्सिंग के इसमें जो पुरिशन रहेंगे वो रहेंगे 120 तो इसमें 120 कृषिण आपको नर्सिंग के रहने वाले हैं 20 समाने हिंदी 30 समाने ग्यान के कुल 1785 अंक का आपका ये पेपर रहेगा और 15 अंक जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ आपको अपने experience के according इसमें मिलने वाले हैं तो ये आपका पूरा पार्टे क्रम है जो कि आप देख सकते हैं ये पूरा slavers है इसमें क्या क्या आएगा ये पूरा आप चेकाउट कर सकते हैं सामाने हिंदी में क्या होगा और नर्सिंग में क्या चीज रहने वाली है और ये देखिए ये है अनुवा प्रमान पत्र प्रिसिस्टी 5 पर आप देख सकते हैं आपको अपने कारियाले से आप जिस जहां पर आप आप उस्टर हैं आपको वहाँ से फिल कराना होगा और यह आपको सब्मिट करना होगा जब आप form fill करेंगे ये इसका पूरा प्रारूप है आप इस वक देख सकते हैं मैं इक पर आपको zoom कर गया और दिखा देता हूं ये देखिए ये रहेगा आपका अनुवा प्रमान पत्र जो किया कारेले का नाम वो पत्रांग संख है आपको इस पर वही कारेले से आपको मिलेगी आप वही से आप जहा पर आप समविदा के आदार परूप्र स्टाफ नर्स के पत्द पर आपकारे सैं तो आप इसको अच्छे से फिल करायेगा और पत्रांग संख्याज जरूर ले ली जएगा तो ये आपको ये मैं पूरी complete information इस वक्त में दे चुका हूँ और मुख्य जो लिखित परिक्षा होगी उसकी भी information आम आपको दे देते हैं ये देखिए मुख्य ये प्रसेस्टी चार पर इस पर दे रखा है उसमें एक प्रसेशन पत्रप होगा समय विदी जो आपका जो time रहेगा वो 3 hours यानि 3 गंटे का रहने वाला है ये भी आपका 85 marks का आपका इसमें paper रहेगा तो ये भी आप देख सकते हैं इसमें आपकी परिक्षा योजन इसमें ये 125 आपका चख़ड आ इसमें कुल 5 लग उत्री प्रशन होंगे सभी प्रशन करना आनिवारे हैं प्रतेख प्रशन काच आंक का होगा अधिकतम शब्द सीमा इसमें 125 marks की वो सारी 125 words का आपको इसमें लिखना होगा एंखन बा में इसमें कुल 6 दीर को उत्री है यानि long type questions इसमें रहेंगे अभ्यारती को इन में से कोई 4 प्रशन हल करने होंगे प्रतेख प्रशन के 15 आंक का होगा यानि हर प्रशन आपका एक question जो रहेगा वो इसमें long वाला इसमें 15 marks का रहने वाला है तो इसमें अधिकतम शब्द जो आप शब्द सीमा होगी वो 300 words की इसमें रहने वाली है यानि आपको जो इसका answer देना है वो 300 शब्द के अंदर अंदर words के अंदर अंदर आपको देना होगा तो इस प्रकार से आपकी ये main परिक्षा रहने वाली है तो आप इसको देख सकते हैं चलिए अब हम चलते हैं इनकी website पर तो एक बार हम check out कर लेते हैं कि हम किस तरह इस पर जाकर हम online apply कर सकेंगे तो हम चलते हैं अपने browser पर और एक बार हम देख लेते हैं यह देखिए मैंने कि जैसे कि पहले ही Google पर open कर रखा है UPSC की यह website है आप इसको check out कर सकते हैं उपर आप इस वक देख पारे होंगे लिखा हुआ तो जैसे ही आप यह search करेंगे तो सबसे पहला जो main page है वो यही रहने वाला है इसको हम desktop site यह UPSC का main website है आप इस वक देख सकते हैं थोड़ सा आपको visible नहीं हो रहा होगा यह phone पे इतना ही खुल रहा है मैं थोड़ से screen को rotate कर लेता हूँ अब आप screen पर इसको देख पारे होंगे मैं इसको इसी तरह डालूँगा तो आप एक बाल थोड़ सा please adjust कर लीजेगा इसमें यह notification and advertisement आप इस वक देख पारे होंगे उपर ही इस पर हम लोग जहां पर new लिखकर आ रहा है आप एक बार हम लोग क्लिक करेंगे तो यह हमको अपने advertisement वाले section पर जो page है आप इस पर जाकर redirect करेगा तो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पारे होंगे mode of recruitment आ चुका है staff nurse examination हम इसको थोड़ सा slide करेंगे तो इसके बाद आप यहां से इसका user instruction देख सकते है किस तरह से आप इसको और view advertisement है इसमें अगर आपको advertisement देखना है तो आप यहां पर क्लिक करके आप advertisement देख सकते हैं और download यहीं से हो जाएगा और apply का button इस पर दे रखा है हम एक पर आपको apply करके दिखाते हैं अब आपको देखाएंगे कि आप OTR भी इसी तरह आपको यहां ही ही आप यहीं से जाकर आप कर सकते हैं लेकिन मैं आपको यह बता दूँ यह temporary and non-existed यह पोस्टे रहेंगी यह अभी त स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इस पर यह clearly mention इसमें कर रखा है कि यह जो पोस्टे हैं वो temporary and non-existed रहने वाली हैं आप खुद देख लिजे मैं आपको कुछ जूट या गलत नहीं पता रहा हूँ आप इस वक्रीन पर देख सकते हैं यही वो पोस्टे हैं 171 और 2017 आप दे करके and female candidate आप भी आप नीचे वाले check qualification जहां पर staff nurse female के लिए हैं आप महाँ पर जाकर check कर सकते हैं तो इस वक्ता स्क्रीन पर देख पारे होगे authenticate with otr तो आप इस पर click करेंगे तो इस पर आप से यह पूछेगा कि आप authenticate with otr server से आप authenticate हैं या नहीं हैं तो आप simple इस पर click कर करेंगे तो इस पर यह पूछ रहा है आपके पास otr registration है या नहीं अगर है तो yes करेंगे और नहीं है तो no करेंगे तो no पर एक बार हम लोग click करते हैं तो जैसे ही आप no पर click करेंगे तो यह आपको otr की जो window है आपको यह वहाँ ले जाकर redirect करेगा click here लिखा था नीचे आप यह back चला जाए देखिए click here to get your otr number तो यहाँ पर आपको click करकर अपना otr number लेना होगा तो otr number लेने के लिए आप क्या करेंगे इसके लिए फिर मुझे एक बार screen को rotate करना होगा otr number लेने के लिए आपको इसमें सबसे पहले otr through e-form आपको fill करना होगा जिसमें applicant का email number email id and mobile number और फिर उसके बाद applicant name, applicant gender and category, applicant father's name and mother's name यह आपको पूरा fill करना होगा applicant का domicile of state और उसके बाद आप देख सकते हैं यह sign up वाला है जो आपको sign up देख रहा है इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो इस पर through e-form डिखा हुआ है email id आप डारेंगे then mobile number और उसके बाद आपको verify करन होगा mail भी और mail या mobile number कुछ भी आप verify कर सकते हैं फिर उसके बाद आप देखेंगे नीचे आपको second stage में आपको अपनी photo जो की छे पांच into 6 आइसकी जो size होना चाहिए और signature का 6 into 3 आपका size होना चाहिए उसके बाद आप इस पे अपना अधार number name, middle name, last name आप यह पूरा fill करने के बाद आप जो verification capture code है आपका यह जो capture code है इस वक देख पा रहे होंगे यह आपको fail करके आपने आपको registration registered करने के बाद आप उसके बाद आपको जहां पर आपने देख रखा है यह no वाला option है इस पर आप yes करेंगे और उसके बाद go पक क्लिक करेंगे तो आपको जो OTR number मिल पर आएगा या mobile number पर जो भी आपने information दे रोके होगी उसी के मादियम से वो आपको share करेंगे तो जो OTR number आपको share करेंगे जो आपको मिले का वो आपको यहाँ पर fill करने के बाद और proceed पर click कर देना है और उसके बाद आप आने का process इस तरह से कर पाए तो I hope मेरे द्वारा दी हुई information से आपको काफी help मिले होगी तो इस vacancy के लिए आप preparation में लग जाएए मेरी तरफ से आपको all the best and best of luck apply करने से पहले आप इनकी terms and condition अच्छे से read कर लीचेगा अगर आपको information अच्छे लगी हो तो प्रीज वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा और हमारे साथ connect रहने के लि हुआ है